Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही एक यमी रेसिपी लाई हूँ। ये बच्चों की फेवरेट है। ये है मैक एंड चीज़। इसमें मैंने थोड़ा सा इंडियन टच दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने पैन गरम कर लिया है। इसमें बटर देंगे। बटर देने के बाद टू स्पून मैदा देंगे। इसको बहुत स्लो फ्लेम में हम अच्छी तरह से इसको पकाएँगे, जिससे ये मैदा ना जले, इसलिए स्लो फ्लेम में रखना है। हम एक वाइट सॉस बनाएँगे। तो ये देखिए मैदा रेडी हो गया है। अब इसमें हम मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क को अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है, जिससे इसमें कोई लंप ना बन जाए। तो ये मैंने मिक्स कर लिया है। इसमें अभी मैं सॉल्ट डाल रही हूँ। सॉल्ट डालने के बाद ये है पेपर पाउडर और ये है गार्लिक पाउडर, और इसमें थोड़ा सा नटमेग मैं ग्रेट करके डालूँगी। फिर इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ और इसके बाद ऑरिगेनो देना है। मैं ये एक पिज़्ज़ा सीजनिंग का दे रही हूँ, आप प्लेन ऑरिगेनो और इटालियन सीजनिंग भी दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर चीज़ ऐड करना है। मैं यहाँ पर मोज़रेला चीज़ दे रही हूँ। ढेर सारा चीज़ मैंने दिया है। जितना हम चीज़ डालते हैं इसमें ये उतना ही टेस्टी बनता है। तो चीज़ ये ग्रेटेड नहीं था, आप ग्रेटेड चीज़ डालेंगे तो इजी रहेगा। मैंने चीज़ को ग्रेट करके जो इसमें अच्छी तरह से मिला लिया है। हमको ये सॉस थोड़ा सा थिक बनाना है। जब तक ये थिक ना हो हम अच्छी तरह से इसको मिलाते रहेंगे। तो ये ऑलमोस्ट रेडी हो रहा है। चीज़ भी अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। इसके बाद इसमें मैं, मैंने मैकरोनी बॉईल कर कर रखा था, वो मैकरोनी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। हमें ये टू टू थ्री मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जो मैकरोनी है उसको इस सॉस में ये ध्यान रखना है कि ये बहुत ड्राई ना हो जाए। तो देखिए इस तरह से ये मिक्स हो गए हैं। ये हमारा चीज़ी मैकरोनी रेडी है। अभी इसको थोड़ी देर के लिए हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, इसके बाद सर्व करेंगे। ये देखिए इतना कितना क्रीमी एंड चीज़ी है ये। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पर। Till then take care, bye bye.